Push push factor of immigration हमने पीछे बात की, हमने कुछ मोटी मोटी चीज़ों की बात की, आपकी फूड इश्यूज़ हैं, आपके फ्लडिंग है, आपके नेचुरल डिज़ास्टर्स हैं, लैंड सिक्योरिटी है, उस तरह की चीज़ों पे हमने बात की। आपकी पॉलिटिकल परसिक्यूशन है, ये वो क्या होती है और ये क्या वजह है कि लोगों को मजबूर करता है एक जगह से दूसरी जगह पे जाने के, लोग मजबूर मजबूर हो जाते हैं। पॉलिटिकल परसिक्यूशन जिस जगह पे हो, पहले तो ये समझे कि ये है क्या स्टूडेंट्स। ये act of state entity controlling a citizen by force for political reason, particularly for a purpose of restricting or preventing the, uh, the citizen ability to take part in the political life of a society, thereby reducing their standing among their fellow citizens. State का सिटीजन्स पे रिस्ट्रिक्शंस लगाना, सर्टन सिटीजन्स पे रिस्ट्रिक्शन इम्पोज करना, और जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो सकता है, जो कि इलीगल हो सकता है। उसके अलावा ज़्यादातर ममालिक में ये देखा गया है कि जनरल जो सिटीज़न है, जो उस मुल्क के सिटीज़न है, अगर कोई डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स हैं वहाँ पे, अगर कोई डिफरेंट माइनॉरिटीज़ के ग्रुप अगर वहाँ पे अवेलेबल मौजूद हैं, डिफरेंट रिलीजियस ग्रुप हैं, अगर आप उनके ऊपर कोई इस तरह के रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं, आप उनको प्रिवेंट करते हैं कि वो अपनी प्रॉपर टेक पार्ट कर सकते हैं सोसाइटल एक्टिविटीज़ के अंदर, इससे भी लोग मजबूर हो जाते हैं, पॉलिटिकल परसिक्यूशन होती है और लोग दूसरी जगह पे जाने पे मजबूर हो जाते हैं। तो state, when the state faces the condition of a war, then people of the states migrate from that area in order to save their life. इसी तरह से किसी स्टेट में अगर वॉर वॉर चल रही है, जाहिर है एक बड़ी चीज़ है, हमने माजी के अंदर ईरान इराक की जंग देखी, हमने अभी अफ़गानिस्तान और अमेरिका की जो है दो हज़ार ग्यारह में हमने जंग देखी, इस वक्त और दुनिया में मसाइल चल रहे हैं, शाम में अनरेस्ट है, लीबिया में अनरेस्ट है, लोगों की एक बड़ी तादाद तब भी जो है हिजरत करने पर मजबूर हो जाती है। रिलीजियस परसिक्यूशन लफ्ज़ से ज़ाहिर है, जैसा कि पॉलिटिकल परसिक्यूशन है, you are not allowed to live the life as per your own religious belief, आपको इजाज़त नहीं। और रिलीजन डियर स्टूडेंट्स, सोशोलॉजी के अंदर, सोशल साइंसेस के अंदर एक अहम सोशल इंस्टीट्यूशन है। फैमिली के इंस्टीट्यूशन में, और वो प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है, हमारा रिलीजन भी एक प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है, जो कि एक प्रॉपर हमारी अपब्रिंगिंग में, हमारे किरदार में, हमारी लाइफ को डायरेक्शन देने में अहम किरदार अदा करता है। हमारे जैसे ममालिक जहाँ पे हम लोग we are not secular states in terms के हम लोग का एक रिलीजन पे अपने, लेकिन हम सेकुलर्स को, माइनॉरिटीज़ को पूरे राइट ज़रूर देते हैं। हमारे जैसे लोगों के लिए दुनिया में बहुत से ऐसे ममालिक अपने रिलीजन को बड़ा सीरियस लेते हैं। जहाँ पे लोगों को रिलीजियस परसिक्यूशन हो, अब इस वक्त हमारा कश्मीर में अगर हम देखें तो ऑक्यूपाइड है, इंडिया ने वहाँ पे जम्मू कश्मीर में कब्ज़ा किया है, मुसलमानों की एक बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद है। यकीनन जहाँ पे ऐसे ममालिक के कब्ज़े हैं वहाँ के लोग जो हैं वो ज़ुल्म और सितम का शिकार हैं और अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को वो ईज़िली नहीं कर सकते। या दुनिया के ऐसे ममालिक जहाँ पे रिलीज रिलीजियस प्रैक्टिसेस पे पाबंदी लगाई जाती है, वहाँ के लोग भी हिजरत करने पर मजबूर हो जाते हैं। आज की दुनिया में ये थोड़ा सा चीज़ जो है वो ज़्यादा हो रही है, ख़ास तौर पे मुस्लिम कम्युनिटीज़ जो हैं वो यूरोप और अमेरिका जैसे एडवांस कंट्रीज़ के अंदर जो ख़ुद को सेकुलर स्टेट्स और लिबरल स्टेट्स कहती हैं, वो भी अब अपेरेंटली ऐसा नज़र आता है, जैसा कि हम डिफरेंट मीडिया सोर्सेज से भी मालूम होता है, कभी हिजाब पे पाबंदी लगा देना या किसी तरह से मुसलमानों को रोका जाए कि वो अपनी ख़ास तौर पे मुस्लिम्स के साथ इस तरह का डिस्क्रिमिनेटिव एटीट्यूड देखने में दुनिया भर में आ रहा है कि अपनी रिलीजियस प्लेसेस पे वो जाके अपनी नमाज़ वगैरह नहीं पढ़ सकते। ये तमाम वो रीज़न्स हैं जिससे लोग डिफ़िकल्टीज़ फ़ेस करते हैं और अपनी मुकम्मल तौर पर अगर वो अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को वो नहीं कर सकते तो ये माइग्रेशन की एक बड़ी वजह बनती है। आगे हम बात करें पोल्यूशन, एनवायरमेंटल इश्यूज़, हमने इस पर पहले भी जो है वो बात की। एनवायरनमेंट जो है ये बड़ा पुश फैक्टर है। देखें एनवायरनमेंट जो है ये ना सिर्फ हमारे फिज़िकली हमारी ह्यूमन बॉडी पे जो इसके असरात हैं, एनवायरनमेंट के हमारी मेंटल कैपेसिटीज़ पे, हमारी मेंटल हेल्थ पे इसके असरात हैं, एनवायरनमेंट के हमारी सोसाइटीज़ के ऊपर जो है वो असरात हैं, एनवायरनमेंट के हमारे ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर जो है वो असरात हैं। ये बहुत बड़ी रीज़न है। पहले तो एनवायरनमेंट के अंदर जब आपकी पोल्यूशन किसी जगह पे होगी, आपके नेचुरल रिसोर्सेज जो है सर्टन पोल्यूशन की वजह से जो है वह वो मुतासर होना शुरू हो जाएंगे, ह्यूमन हेल्थ जो है वो उससे मुतासर होना शुरू हो जाएगी। पाकिस्तान जैसे मुल्क में आपको ये चीज़ जो है वो बड़ी कॉमन नज़र आती है कि हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में कंटामिनेटेड पोल्यूटेड वाटर का इस्तेमाल होना, हम ऐसी चीज़ें जो हैं वो खाने पर मजबूर हैं, चेक एंड बैलेंस नहीं है हमारे जैसे मुल्कों में। ये तमाम चीज़ें सबसे पहले आ, हमारी यही वजह है कि पाकिस्तान की जो मोर्टेलिटी रेट है वो बाकी ममालिक से ज़्यादा है और हमारे यहाँ एवरेज जो लाइफ स्पैन है सिक्सटी सिक्सटी फाइव ईयर से ज़्यादा लोग यहाँ पे ज़िंदा नहीं रहते। बड़ी वजह पोल्यूशन है। तो ज़ाहिर है क्योंकि आपकी जो लाइफ है वो it matters a lot, human life matter a lot, wellbeing of the family matter a lot, आपकी अपनी ज़िंदगी आपके लिए बड़ी प्रेशियस है। ये तमाम हालात, लैक ऑफ क्लीन वाटर, अब इवन जो क्लीन वाटर दुनिया भर में अब जो आने वाले दिनों में हम जो डिफरेंट मीडिया रिसोर्सेज से हमें जो बातें मालूम हो रही हैं कि पानी का लेवल बहुत से, साफ़ पानी का लेवल बहुत से मुल्कों में कम हो रहा है। कुछ है जो हिस्ट्री के लिखने वाले लोग हैं, कुछ हिस्टोरिक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में जो बात करते हैं, जिन्होंने माजी में भी ये चीज़ें देखी हैं और डिफरेंट जो वो लोग प्रोजेक्शंस कर रहे हैं कि अब जो दुनिया में जंगें होंगी, अब दुनिया जो आपस में एक कॉन्फ्लिक्ट का शिकार होगी दुनिया के डिफरेंट ममालिक, वो शायद पानी के ऊपर जंगें होंगी। पानी ज़िंदगी की कोई अलामत जो है वो कहलाती है।
इंडिया और पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में बात करें तो हमारे यहाँ एक बड़ा अब बढ़ता हुआ इशू नज़र आ रहा है कि हमारे यहाँ इवन पानी का मसला है, हमारे बहुत से अहम दरियाओं के ऊपर इंडिया ने जो है बंद बांध दिए हैं। ये एक अलग बहरहाल बहस है, लेकिन बहरहाल जहाँ पे लोगों को बेसिक फैसिलिटी ना मिली, इवन क्लीन वाटर, वो आपने ड्रिंकिंग के लिए भी यूज़ करना है, वो आपने अपनी ज़राअत के लिए भी यूज़ करना है, एक वक्त में लोग मजबूर हो जाएंगे ऐसी जगह पे जाने पे जहाँ पे एटलीस्ट उनको ये फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। इसी तरह से जिन इलाकों में बहुत ज़्यादा रिपीटेडली कहत आएगा, वहाँ पे कहत साली का शिकार होंगे, वहाँ के रेजिडेंशियल जो लोग हैं वहाँ पे, वहाँ के रहने वाले, अगर उनको ये इश्यूज़ आएंगे, क्योंकि कहत साली जहाँ पे होगी वहाँ पे आपको सबसे बड़ा फूड शॉर्टेज जो है वो होगा, स्कारसिटी ऑफ द फूड होगा। स्कारसिटी ऑफ फूड जहाँ पे होगा वहाँ पे आ, लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने पे मजबूर होंगे। Educational facilities, we all strive hard for for ourselves, for our families कि हम लोग बेस्ट एजुकेशनल फैसिलिटीज़ अपने बच्चों को प्रोवाइड करें। उसकी वजह यह है कि जो एजुकेशनल फैसिलिटीज़ हैं ये मेक श्योर करती हैं एक अच्छे लाइफ स्टैंडर्ड को हम फ्यूचर में अटेन कर सकते हैं, ये मेक श्योर करती ये मेक श्योर करती हैं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को। तो जहाँ पे लैक ऑफ एजुकेशनल फैसिलिटीज़ होंगी सर्टेनली वहाँ पे भी हालात जो है वो अफेक्टेड हो सकते हैं। आ, आ, पाकिस्तान जैसे मुल्क में भी जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, इवन उन लोगों की ख्वाहिश होती है कि हायर एजुकेशन के लिए अपने बच्चों को बाहर भेजें, और अगर वही बच्चे बाहर से पढ़ के पाकिस्तान अगर वापस आ जाएं, ब्रेन ड्रेनेज ना हो कि वहीं के होके रह गए, तो यकीनन यहाँ पे वो अच्छी जॉब्स को सिक्योर कर सकते हैं। शहर देहात में रहने वाले जो लोग हैं, अगर वो अपने बच्चों को शहरों में भेज दें और शहरी स्कूलों के अंदर पढ़ा रहे, तो इवन दे आर श्योर कि they have got the good education and they उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, तो जॉब सिक्योरिटीज़ और इस तरह के जो पढ़े लिखे लोग हैं अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को जो है वो बेहतर कर सकते हैं। तो lack of educational field is one of the also another push factor जो कि लोगों को मजबूर करेगा कि एक जगह से दूसरी जगह जो है वो आप जाएं।